इधर madhya pradesh के जबलपुर से रोंगटे खड़े करने वाला एक वीडियो सामने आया। वहां एक चलती बस में DRIVER को HEART ATTACK आ गया, जिसके बाद बस ने कई गाड़ियों को टक्कर मार दी, जिसका एक cctv video भी सामने आया, जिसमें बस चला रहे DRIVER को अचानक HEART ATTACK आ गया, जिससे उसकी मौत हो गई। इस बीच बस अनियंत्रित हो गई और कुछ गाड़ियां बस की चपेट में आ गई। इस हादसे में छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। पुलिस के मुताबिक बस आधारताल से रानीताल के लिए जा रही थी और बस जैसे ही दमोह नाका के नजदीक पहुंची तभी यह हादसा हुआ। ये पूरी घटना इतनी तेजी से हुई कि किसी को बचने तक का मौका भी नहीं मिला।
इधर जे एन यू कैंपस में ब्राह्मण और बनिया समुदाय के खिलाफ आपत्तिजनक नारे लिखने के मामले में वी सी ने आंतरिक जांच बैठा दी और जल्द से जल्द रिपोर्ट सौंपने के आदेश दिए।
क्योंकि एक दिन पहले जे एन यू के स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज की बिल्डिंग और प्रोफेसरों के चेंबर की तस्वीरें सामने आई थीं, जिनमें ब्राह्मण और बनिया समुदाय के विरोध में नारे लिखे नजर आए थे। आरोप है कि नारों के जरिए अगड़ी जाति के छात्रों और प्रोफेसरों को जे एन यू छोड़कर जाने के लिए धमकाया गया और ऐसा न करने पर खून खराबे तक की चेतावनी दे दी गई।
ऐसा कुछ लिखा गया है, किसने ये लिखा है अभी तक ये जानकारी सामने नहीं आई है।
मामले की जांच होनी अभी बाकी है, लेकिन ए बी वी पी ने इसका ठीकरा लेफ्ट से जुड़े छात्रों पर फोड़ दिया।
लेफ्ट के लोगों ने जे एन यू कैंपस में हमेशा से जहर घोलने का काम किया है।
जे एन यू ने इस मामले की आंतरिक जांच का आदेश दे दिया है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के एक वकील ने भी इस बारे में पुलिस कंप्लेंट दर्ज कराई है।